हेलो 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 गुट मॉर्निंग तो अनदर ब्यूटिफुल दे और टेस्क ट्रिकेट में पाकिस्तान और ऑस्टिलिया के बीच सिड्डी टेस्ट मैच का दूसरा दिन है और पहले दिन पहले सेशन के इस्टिताम पर सूरते हल कुछ ऐसी है एक विकेट गिर है और ऑस्टिलिया का वार्नर की विकेट गिरी है खवाजा नाटो डेर साथ में लबुशान खेल रहा है लेकिन जैसे मुस्मिन भाई को जमाईया आ रही है तो वैसे ही जमाईया आ रही है देखके भी बहुत ही कोई ढाई के रंडर से खेलने हैं तुम सीरीज में दो जीरो से उपर हो थोड़ा सा अब पाकिस्तान चार के रंडर से खेला है थोड़ा सा मत्तब खाजा साब या लबुशेन साब कोई थोड़ा सा आगे हालका भूलका रिदम आगे लेके चलें लेकिन एनिवेस परहापस दैरोके विद इस अप्रोच और रंस कोई बहुत ज्यादा नहीं आए और विकेटें भी ज्यादा नहीं आई एक विकेट गिर सिल्मान आगा और स्लिप में कैश निकलाया है और कैश पकड़ा है तो अब अभी तक जो शुरू में बालिंग की है तो मीर हमजा ही वर्स गूड अच्छा वो काफी अच्छी रिदम से रंस तो कंजूसी सी देता है आपको पता ही है हसन अली जरा आफ कलर नजर आ रहा था वैसा प्रेशर क्रियेट नहीं कर पाया दूसरी तरफ से और वो साजिद भी कोई बहुत एक्सेप्शनल किसम की कोई बालिंग नहीं करवा पाया तो अब सूरते हाल यह है कि एक विकेट गिरा है और आस्टेलिया रफता रफता दीरे दीरे मद्दम मद्दम आपने रंस की रफतार को तो पता नहीं आगे कब तेज करेगा लेकिन यह है कि अवराल बढ़ रहे हैं रंस थोड़े आश्ता आश्ता ही सही लेकिन आगे बढ़ रहे हैं और समान खाजा वेरी कौशियस तू तो इसी तरहीं काम चल रहा है धाई के रंस से रंस बन रहे हैं और आश्ता अली साब बिस्मिल्ला रिमान रहीम अस्सालम अलाइकम सुबर बाद सुबर खार गड़ मौनिंग सश्यकार नमशकार रिज्मान अथर साब तेके एट लस स्लीपलेस इस इस दो अनली वेर यू रहे हैं लिव लॉग अधर आपको जो है ना नींदर ही चड़ी रहे हैं रह कराएंगे तो आमरी जमाल महां क्या करेगा अच्छा अगर आपका कप्तान कवर में मुझ से बाल पकड़ने की कोशिश करेगा तो क्या होगा देखें ऐस्ट्रेलिया डिजन्ट माइंड यह माइंड गेम्स होती है ना दो सो पैंतिस रन वो दूर जरूर हैं लेकिन अगर को खड़े रहे हैं भी तो देखें ना सोला मॉलों में तीन रन ना है लेभुशेन के सबसे पैस्ट यह राइट मीर हमजई दा लेकिन हम कमेंटेटर भी कह रहे थे कि शानुदा किंग ने एक साल लगा दिया आगा सिल्मान को लाने में इस शुट आप इन ब्राट अरलियर अब बात वही है कि जब आपने आँके बंद करनी होती हैं देखें अगर टाइम इस यूर साइड तीसरे ही टेस्ट मैच है थोड़ा सा आप तेज खेल रहे हैं लोगों को अंदों जो आता ना अंदों में काना राजा तो अभी आपको अंदों में और फिर बाबर की जो हे है वो है आप माने या ना माने बाबर ब्रैंड की तरह अभी भी ना कप्तान ना कुछ ना का अलांके उसने माड़ा 26 नहीं किया ठीक खेल रहा था आउट हो गया ठीक है लेकिन बात यह जब आपने इग्नोर करना होता है जिसे कहते हैं दर्गुजर करना होता है फिर सब ज चेंज की और आखरी दोनों विक्टेल नहीं अस्टेलिया की कैरी और उसको आउट किया और इंग्लेंड वो टेस्ट मैच अस्टेलिया से एशिस का जीत गया तो जनाब उस पे भी एक फसाना बना दिया गया यह लाओ नहीं है अमपार ने क्यों मना किया फलाना क्यों तो पाइंट सिक्स जीरो से रंज आ रहे हैं बड़ दे डोंट माइंड आउस्टेलिया सिंपली डेसंट माइंड के वो आज पूरे दिन में देखें यह तीन प्लेयर हैं एक उस्मान एक लबुशैन और एक स्मित जो यह पचास पचपन साथ की औसन से खेलेंगे उसके बा तो देखेंड के 72 रंज इस सेशन में आये हैं 29 अवरों में पाक्स्तान ने बड़ा अच्छा अवर्रेट मेंटेन किया है अवर्राल नथिंग टॉक मच्च जो बात है सीधी सी वही प्थैटिक आपकी फिल्डिंग वही प्थैटिक आपका माइंड सेट वही कावर्ड और स्लो आपकी अप्रोच है और एक सैम अयूब का कैच है होता है डेब्यू टेस्ट है जब आप अंडे पे आउट हो जाएं दूसरी माल पे फिर यू आर अंडर प्रेशर हैट्स आफ टू शान मसूद अबदुल्ला शिफीक वाला जो तजर्बा था वो उसके दमाग से निक है कि कराची कराची और कराची तो करता रहें कराची करांची और करांची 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 करने से आप कभी भी ऐसे मुल्क ऐसे कौम नहीं जो है आगे बढ़ेंगे बेल्कुल कि ऐसे ही है और कैच चलो वार्णर की वह जड़या कोस्ट ने क्या लेकिन काच पकड़नें चाहिए Heβαılar काष्ट करना चाहिए था अच्छी बात है कि इतना नहीं गिया वरना आपको पता है वो तो तीन तीन सो रंस बना देता है जब तक आप उसको दो बारिया ना खिलाएं तो वरनर युजली ही मेक्स लॉट अफ रंस अगेंस पाकिसान तो और जब जब भी उसका कैच चुटा है वो वेश ही दरिंदा बन जाता है लेकिन अच्छी बात यह है कि कोई इन टम्स अफ रंस कोई बहुत उसके बाद विजाता नहीं बनाने काम्याम हुआ परना पाकिसा भी भी तेस्ट मैक में ज्यादा दूर की बात तो नहीं है तो साथा साथा से सिंपल सिंपल से कैच इस हैं अब यह बच्चे लेने आ रहे हैं इनकी ट्रेनिक करवानी चाहिए कि जितना ही टाइम अब बिताते हैं बैटिंग में या बॉलिंग में तो उससे आदा एट लीस्ट आपको फिल्डिंग में भी बिताना चाहिए फिल्डिंग की वज़ा से ही आप कई लोग अपनी जो प्लेंग लेवल से भी वायर हो जाते हैं तो बड़ा जुरूरी है कि फिल्डिंग पर तबज्जो दें और यह स्पेशल स्पेसिफाइड प्ल के लिए तुछ गुद्ध मॉर्निंग भाई लोग बॉलिंग तकडी करें पाकिसान सेकंड सेज़न में यह बुद्धी थीग है वह चार वर यह चार रन विकर्ट है वह भी ठीक है और हामर जमाल थोड़ा महंगा है चार वर में सोला लेकिन उसने तो विकर्ट ले यह तो सब को पता है वो पहले सेशन में मार खाता है उसके बाद उसका इंजन जो है वन टू फाइव की तरह घरम हो जाता है हाँ साजित खान तोड़ा से एक्सपेंसिव है लेकिन अगर आप कवर में आपका कप्तान ही या कैप्टर लैड्स बाद एक्जैंपल इस नाट फि पच्छी स्थीस रन बना दिये और बस डैट इस एनफ फिर आपके अगले पिछले सारे गुना जाया है वो माफ हो गया है तो फिर आपकी मर्जी है देगे एक बात जेन में रखें निजबान है दर वंडे हो या टेस्ट क्रिकिट हो मैं टीट वंटी नहीं कहता लेकिन टे अबने तीस अवरों में तीस रन बनाये हैं टाइम इस एट यूर साइट एन अबवाल विकेट्स जब आपने तीस ओवर खेल लिये उस तीस ओवरों में डैफिनेटली बीस ओवर तो प्राइम बॉलर्स के होंगे अगले तास ओवर चले मानले कोई टटु के होंगे या मिक मिक्स्चर सा होगा उसके बाद क्या होगा तो भाही टेस्ट मैज जो है इस आल बाउट पेशिंस अब देगे काल इंडिया का 153 फर फोर और 153 आल आउट क्या हुआ यह हुआ कि आ रहे हैं जा रहे हैं क्या रहा बॉले मोमेंट अफ शियर मैडनेस विच लेड तो दा फ्र लोग रहे हैं इंडिया मैच आर गया हाला कि अभी 36 रान उनके हैं साथ विक्टे रहे हैं फिर भी कह रहे हैं इधर पाकिस्तान लोग देख रहे हैं 235 रन है के चलो भाई विकेड एक गिरा है और चार दिन में अभी देखें नौर तो 11 सेशन पड़े में हैं 11 सेशन रहते हैं and you never know about team Pakistan. This is the biggest problem. Everybody, every single body in Australia is talking about Rizwan, Agha Salman and Amir Jamal and here in Pakistan, everybody is talking about बाबर ने रन नहीं किये शानू की कब्तानी बड़ी कमाल है सर्पू बाई होते तो ये ये आपके मुल्क का हल के यहां पे सारे paid mafias बैठे हैं बुल अफ़ वाल स्ट्रीट कह रहे हैं Australia 588 पे आर्ट डेक्लियर पाकिसान 532 पे तीन और Australia 60 पे चार्ट मैज़ डॉप ठीक है हमें कबूल है किसी भी सूरत में नहीं होगा ड्राये टेस्ट में बड़ा मुश्किल है कबूल है कबूल है कबूल है कबूल है यह जो हाल का सिसला वो थम जाए बस बाकी ठीक है और Australia में पांसो तो हम दो बारियों में करते हैं आप एक में करवारे हैं तो भी दो तीन की कमाल धमाल जिस तरह उसने दंदिया निकार रहा था स्टार्क उसको लैन को हैजलवूड को जो चक्के मारे हैं वाई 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 पूल पे तो मज़ा आगे है भाई जैन मैं तो समझता हूं रोज शर्मा ने अगर देखे हुए तो वो भी खुश होग कि ठीश है भई आया तूजा से डिंडा अकैडमी में आप द तो बहुत अच्छी वाल में एक राण तिन च्वर dużo चार मेडन तो तो दूसरा जो अच्छी लाइन लेंद्स पकड़ के बॉलिंग की है आगा सलमान ने बॉलिंग की है और आगा सलमान ने चार अवरों में तीन रन दी हैं और विकेड भी ले गया वार्नर जैसी खतरनाक और सबसे एंड पर उसको ले गाए हैं हमारे कप्तान जी कभी उसको कह जाते हैं बाकी भाई साजिद खान की निस्पत आगा जो है वो ज्यादा बेहतर नजर आ रहा है और तीन अवरों में चार है वो आठ अवरों में तैंतिस दियों में तो अब साजिद खान को बीच में डाला इनोंने कि स्पिनर्स को सिस्ट करेगी तो थोड़ा सा भाई उसके स्टेन है साजिद खान पहली दफावाँ पे गया है दूसरा दो टैस्ट मैच विचारा बार बैटा रहा है आगा सिल्मान मुस्लसल खेल रहा है बालिंग चाहे पैचिज में कर रहा है कर रहा है तो मेरे ख्याल है साजिद खान का इंपक्ट आपको अब लंच के आपको नजर आएगा डैफिनेटली विल कम इंटु प्ले यह घुंट आ रहा है और वैसे भी ना भी नजर आ रहा है वर्णर तेज केलता है तेके ना रजवान सत्रावरों में उंतालिस रणते है उस्ट्रैलिया के शत्रावरों में 49 रन दे ये तो बाकी एंड पे फिर वही लेबुशेन आया तो ठुस हो गए उस्मान तो ऐसे ही है वरना थोड़ा असा मोमेंटम इनोंने पकड़ लिया था लेकिन वो वर्नर आउट हुआ तो लेबुशेन आ गया लेबुशेन इसी तरह पहले बहुत सारी बाले खाएगा उसके बाद जब ये वन सी सेटल आउट रन और रन रन और उसके बाद ये जनाब थोड़ा रिदम में आएगा पिर पचास, साट, पैंसेट, सत्तर की स्ट्राइक रेट से स्कूरें करेगा बिलकुल ऑस्ट्रेलिया मैंने आपको शुरू में कहा दिया था अभी जब हम ने शो स्टार्ट किया कि टाइम इस अट ऑस्ट्रेलिया साइट अगर आज वो बाकी दिन में पाकस्तान के 235 रन के करीब भी पूरे ना भी करें मैंदा लैट स्पोस्ट दो सो कर दे और और एक दो विक्टे और गिर जाए तीन विक्टे गिर जाए तो रन बराबर हो गए मैंदा चार पांच आउट हो गए उसके बाद वो आपको फैंटे सो सवास होगी लीड ले जाए तो यह कोई कमाल नहीं होगा कमाल यह होगा के पाकिस्तान आउट करें, पाकिस्तान मस्ट गो आफ्टर विकेट्स किसी तरह उस्मान खाज़ को आउट करें स्मिट और लैभुशान आएं पिर स्मिट और लैभुशान में से एक उड़ा है हैड और मार्श आलएज, आलवेज they live by the sword they die by the sword they will give you ample opportunities it is up to you whether you grab them with both hands or let them slip away like you did in the last test match and you lost that test match वर्ण शेडल सब देखिए उसलिया तो चाहेगा कि जायर है कि 500 runs करे और वक्त का कोई मसला है नहीं वक्त की कोई मसला परिशानी है नहीं हमने देखा पहला test match भी चार दिन में खत्म हो गया दूसरा test match भी चार दिन में खत्म हो गया आजकर test match पूरे पांच दिन में जाते भी नहीं है चलो सब्सक्रिका में तो हलात ऐसे है कि वो एक match तीन दिन में खत्म हो गया और यह जो दूसरा match है यह किसी को बहुत surprise नहीं होना चाहिए कि अगर दो दिन में test match खत्म हो जाए पहले दिन ही 23 विक्टे गिर चुकी है और अभी आज जो दूसरा दिन शुरू होगा तो उसमें अगर यह पूरा match ही नतीजह ही आ जाए तो दो दिन में पांच दिन का match दो दिन में खत्म तो test cricket में अब नतीजह आते हैं एक्सलिया वांटेड पाकिस्तान टू बैट लाइक टेस धाई के रन्रेट से खेले और 300 सवा 300 साड़े 300 करे धाई के रन्रेट से इसका क्या मतलब होगा इसका मतलब हो कि आपने 100 से जादा और खेले और 110-15 और आपने उनको फिल्ड में रखा पाकिस्तान अभी तक सब्सक्राइब पूरी सीरीज में एक इनिंग में भी सो वर नहीं खेले यानि यह मैक्सिमम तीन सेशन में निपड़ जाते हैं तो अस्टेलिया अगर डाइकर अनिर से वह खेल जाता है चार सेशन और खेल जाता है तो ठीक है उनका इसाब किताब पूरा हो जाएगा और हम जोरिंग ओके बाकी ख्वाजा तो टाइम लेता हिए वह भी तभी खेलता है जब उसे पता हो कि इनिक्स डिकलेर करने वाली है जैसे पहले मैच में तेस्केल ला करनी थी लेकिन जब उसकी अपनी मर्सी हो तो इसी तरह ही खेलता है मतलब यह 35-40 का बीच पाकिसान को करना यह है कि आप अगर वो इसी तरह इसी स्ट्राइग से खेल रहे हैं so you need to take couple of tickets every session only then you can put some sort of pressure एक तो खेल भी अगर नहीं रहे तेज भी और chances भी नहीं दे रहे और हलका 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 रॉन्स जो हैं वो उतारे जा रहे हैं आपके हर सेशन में आपको चाहिए कि दो दो तीन दो तीन दो तीन विक्टे लें तब ही जाके बात बनेंगी लेकिन ऑस्टेलिया थोड़ा कॉशियस है तो विक्टे इनको निकवा नहीं पड़ेंगी और अच्छी बात है अगर थोड़ा लाइन लेंद स्टेड़ी रखें और वैसे भी कॉशियस है रंस भी नहीं आ रहे तो इसका सबसे एक अच्छा फाइदा यह होता है कि जैसे विक्ट किरता है तो आप प्रैस वह ज्यादा तदाद में आगे बढ़े नहीं होते सो लेट सी अब क्या बनता है सिल्सला अभी मैं शुरू हो जाएगा थोड़ी देर में अच्छा तो कैच तो छूटा है लेकिन मुस्ण अजी साब चलो शुकर है कि कोई वो जैसे वार्नर रंस करता है तेर सो दो सो तीन सो तो आखरी अब उसकी एक इनिंग रहेगी है होफ़ली कि आज आजाए आखरी इनिंग चोड़ेगा नहीं वो यह नहीं करेगा मैंने आपको रात को कहा तो चले आने तो देना इसको छोड़ेगा या नहीं लेकिन देखें यह तो कोई अच्छा प्रिसिडेंट नहीं है यह तो कोई अच्छी बात तो नहीं है कि अगर आपने कैच उटके जादा दुबारा नही किये तो ये कोई excuse तो नहीं है कमेंटरी में भी आशे बोगले कह रहे है वेन यू आवागा सल्मान और बाबर आजम और बाबर आजम शोड़ गूड प्रेसेंस अफ माइंड तो बाइजे ना आपने सैम यूब को क्यों कड़ा किया मैं मुझे एक बाद समय नहीं आरी यह जैसे हकूमते यहां लांच की जाती है इसी तरह कप्तान लांच की जाते है पहले उन्हें पूरी फीलिंग लगा के दी जाती है उसके बाद उनकी माँ बहन की जाती है और रिज्वान है दर साब बात यह है कि आपको अगर इतना भी नहीं हकल है कि कोई दिखेंगे अभी आपने थोड़ दिर पहले कहा है खुद के स्पेशलिस्ट होता है यहां पे आप फुद्धू पसंजर नहीं कड़े कर सेके इसके लिए शार्प रिफ्लेक्स प्रेसे सम्माइंड चाहिए अगर आप मुझे इतर उतर खड़ा करेंगे डैफिनेटली शायद मेरे वो उस तरह में एफेक्टिव ना हो जब आपके पाद दो बेतरीन स्लिप के फिल्डर है जैसे इंजमाम होता था अजर मेहमूद होता था आप अगर रजाक को गड़ा कर देंगे और डैफिनेटली वो तो हर जगा मुझे बाल पकड़ता था वो तो ये नों था कि वो मुझे बाल पकड़ता है तो बाइजान इसी तरह अब्दुल्ला शिफीक हो गया या सैम यूप का कॉन्विडेंस शैटर्ड है वो हो सकता है कि अच्छा विल्डर हो स्लिप या गली या पॉइंट का लेकिन अंडे पे जो आउट हो उसके दमाग में फिल्म चले यह पाकिस्तान है अंटल अलस यू आपको सारा पता है यह होता गया है कौन से गेट नंबर की पैदावार कौन होता है यह सारा आपको पता होता है ना तो यह नहीं चलेगा यह ऐसे किसी भी सूरत में यह आप देख लीजेगा जब इनका मकसद पूरा हो जाएगा यह इसको भी इतने इसमें कीडे निकालेंगे और यही कराची का मीडिया जो है मीडिया I'm not talking about YouTube I'm talking about mainstream media को देखना जैसे पागल के बच्चे हैं Australian ना मकूल है ना अंजार है नांसेंस है brainless है कि यह जब भी बना रहे हैं रिजवान को आगा को या आमिर को या बाबर को या चलें शानूदा किंग को यह क्यों नहीं साओध इमाम और आपके अब्दुल्ला शिवीक या आपके सर्फू किंग को साओध के साल प्रोड क्लेंड चैंपियंस नहीं कर रहे हैं यह अनबाइस लोग है हाशा बोगले अगर कर रहे हैं कमेंटरी कर रहे हैं उसके पीछे एक दाईयों का experience है अनबाइस आदमी है जो बात करता है त्वेंटिक करता है जो बात करता है हो सकता है हलका बुलका सारे करते हैं साइड लेते हैं समझाता है पर यह तरली खान नहीं है यह बाजद खान नहीं है और यह कराची पे बैठ गैए सुबा दुपार शाम चेंज लफावर नहीं है वो जो बात करता है इसमझाती है बात यह है आपका नंबर वगिट कीपर इसवर अगर आप दुन्या one dimensional है, ड्रामा करता है, उसके जो उसकी जो speciality है, वो उसके पूरा उतरता है, या नहीं उतरता है, जो ऋ and you are judging a person, you will judge him on the field, not off the field, अगर वो ड्रामे करता है, फर्स करे फर्स करें, वो मानता भी है, भर न्यूद कर रहा है, आपने कया लेना हो आपने सुत्ते वे शा, स्टमम में, सक्च्मिस शा लेना है, और दो-तीन ऋन वाला लेना है, यह चलें, जो थोडा ड्रामा करें, ल कि रिजवान ने पकड़ा किसी का बाप नहीं पकड़ सकता था रिजवान के ओवर सीज में मिनिमम थाजन रूंस में इसकी आभरेज काफी अच्छी है चालिस ब्याज़ तरतारीच च्छालिस की आभरेज है अब लगाज़ अधर एशियन विकेट कीपर गोल्डन ब्लाक सब करें जैब साजिद खान स्पिनर यार अभी लंच ब्रेक तक तो वो स्पिनर ही था अभी लंच ब्रेक में पता नहीं कोई खा पी के कोई खास कोई आभी पठाना थोड़ा से प्रे होते हैं चोड़ा हमारा हम अब लंच में पता नहीं वो क्या खाएगा तो फेर शायद फास्ट बालर बन जाए वरना तो है स्पिनरी वो उट रही ना खाए बागी खाया रहा है अविनाश्तवारी अंकल करें जिना गुड वार्निंग आमिर जमाल की बैटिंग में मज़ा आ गया जिनाम आई आलवे जिनी को सुबह सुबह मारा परनाम नमस्ते सुस्रियकाल बोले तो थैंक वेरी मुच बाकी इस वार्न जो मैं पूरी खाने के लिए अगर आपका दिल है तो मैं पार्चल करा दू नहीं भाई मैं मिठा छोड़ दिया ये कम जनर यार ये खुदा के लिए ये मुझे ये आपको दोरा पड़ता है दस बारा दिन का जैसे ही आप इंगलेंड जाते हैं फिर आप कहते हैं मैंने छोड़ दिया डाइट बास खतम ये वह दर भाई देखें उपर वाले का शुक्रिया दा करें के आप सब कुछ खा सकते हैं मैंने वो लोग देखे हैं जो तरस्ते ह खाने के लिए भाई यू शुड यू यू आर दे बैस जजज आपको पता है किस वद कितनी मिकदार में खाना है और जो डॉक्टर साहिब आपके घर बैठी है उन्हें भी ये पता अपने पर भी लगानी चाहिए ये सारी सैंक्शन्स आप देखे हम इसके खिलाब मोर्चा हम नहीं मानते शुन कैये रखते बस करो आप तो खुदा के बागा उदर होता होगा बहाभी साहिबा अपर पर पबंदिया लगाती होगी मैं तो मरजी का मालक हूं जो चाहे हैं जो जाए हूं जाएं जाके हलवा पूरियां खाएं बज़ए लगाना में तो पबंदियों म आपने पूरा प्लॉट बनाया फिल्म लिखी उसके बाद एडिटिंग की उसके बाद पॉइंट ब्लैंक पे वापस आये जाएं यार आप जाके नश्ता करें मैं तो जा रहा हूं आपने पूरी पानी पूरी एंड पेट पूरी देन वापस मज़े करो मज़े करो जी पाकिस्तान में आपको साथ ले जाता है ऐसी कोई बात नहीं है यहां पर मज़ब पिछले दिनों इक खाई है अलवा पूरी ओ भाई जा लिने क्या पता अलवा पूरी जा होती है माई गा भाई यह पहली ते आफी वार्सी आच चो बात भी तो आपने खाई है फिर लसी भी आपने पी थी यू लुकमाल में नाइक बार निग गोटाइद इस गाइड लसी यह यहां सबस्बाब पैसी बाते अमत करें आहां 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 जाब लस्टी का इलास हो कमाल के कुझा आले यह जाले के चने हो लाला लालम गरम गरम घुलिभारी ओ पूरियां आहाहाँ बाई जान टीम तो आपकी ठेंडी ठेंडी है तो पूरिया तो गरम घरम घानी चाहिए ना बस रिका करें आप पाकिस्तान अब यह नहां बैद आपके वाले तो दुनिया की अर्चीज खाते हैं वो देखें वहाँ पहुंचें इंडिया में बिर्यानी खाते हैं व इहां से निकलो आपना बाज आएंगे जर्मरी, शर्मरी, स्विजर्लेंड बगारा सभर स्विजर्लेंड दूरब आगी तैस भी कि वह सब्साइब दूर्थ भॉत और सको एगी वहते है boss वैसे तो मेश्च चांचा अल्स प्या है J Despard Talk, तिस पिच्च तो वह बालिंग कर रहे तो पिच्च में डेमन से आज अब वह बैटिंग कर रहे है तो पिच्च वह फ्लैट हो गई है बस और तो कुछ भी नहीं है पिच इस गुट देगे टेस्ट मैंग पिच तकरीबन ऐसी होनी चाहिए जिसमें इवन कॉंटेस्ट हो अभी जादा बात नहीं होरी सौथ अफरीका वाली पिच्च की दो दिन में टेस्ट मैच खतम हो जाएगा मोस्ट लाइकली नोबडी इस गिविंग अडैम अंटिल अनलस के जब मैच खतम हो फिर शायद कुछ लोग निकल आएं कुछ तो खैर जाहरी ब आख्या बात बात नहीं है एक चीज बुरी है वो ये एक जीज बुरी है वो ये फिल्कुल बात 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 नहीं है है कि हम अभी तक साले उनिस्स है हम पाकिस्तान इंडिया की आद तक और बंगला देश की आद तक तो एक दूसरे को रगड़ने में नचोड़ने में एक दूसरे के मज़े लेने में तियार है लेकिन घुलामी का जो तौक है नहीं जी वाज बालिंग तो बड़ी कमाल है खेल दे सक्लैर मुझ्दाक अब्दूलकादिर और यह भिशन सिंग बेंदी यह फाद बालर दे यार बंदा माना के भाई माइकल होल्डिंग और मार्शल और यह इम्रान गार बौथम कपील देव और आके बड़े तो थामसन वामसन और आके की तरफ बड़े अंडर्सन वगार लेकिन बाई जान, spinballing भी तो एक हाद आना यार यार तो कहें, spinner ban करा साले Samir सब आगे है जी, good morning जी, आप कहरें, I told you that Aussie will come hard, well they are not coming hard to be honest, they are okay, die के रनरे ते खेल रहे हैं, लेकिन विकट एग किरा है बाकी, anyways, इजवान, in summer tourist season, everything is very expensive in Europe, you should go in May or September to save, अच्छा, यानि मय में जाएं या सिप्टमबर में जाएं, चलो ठीक है, कोई आप से मश्वा ले ले लेंगे कि कोन सा महीना ठीक है, तो, thank you for your advice, और बाकी आपको अच्छी तरह काल वाले मैच से पता होगा, 153 पे चार 133 में मैंने नमाज शुरू की, चार आउट दे, और एक नमाज कितनी देर चली होगी, 15 मिंट, 20 मिंट, और उसमें जनाब छुटी होगी आजी, तो, ढाई के रंडेट से खेलने हैं फिलाल, विकट एक गिरा है, ये concern वाली बात है, अगर वो पूरा session खेलते रहें, ढाई के रंडेट से ठीक है, बस दो तिन, दो तिन, आप विकटने लेते रहें पर session, तो, not bad, बाकी, आप से मश्रा लेंगे, जब जाएंगे, यूज करें, कौन सा होटल यूज करें, क्यूंकि उस वद्ध तो आपका जमाना है तालिमिल्मी और जमाना है कडकी होगा सुमीर भाई, उस वद्ध वाप जो है ना, ये million dollar और million pounds वाली game नहीं खेलते होगे, इस वद्ध तो आप खेलते होगे, यार इंडिया तू पंज ज आरब जी ने पेजया जी, है ते ते सोड, पॉंड ही बढ़े है, ते पंजा पॉंड जड़ा ना, ओ, पैदल चलके बचावांगा, ते काफी पी लांगा, ते बाकी जड़े पंजा पॉंड ने, ओ, गोरी नों भी पुसाना है, नहीं, नहीं, वाकी है के, अबबा जी को कि है, वो फीज ले और उन्हें डबल कर दिया, इस दमा थोड़े और बेज़े, नहीं, अपा जी बड़े समझदार थे, वो ड्रेक कांट्रेक्ट में थे युनिवस्ट्री के साथ, हो कहा है, तू छोड फीजा, ओ, मेरा काम है, तू फीजा चोड तू अपने सो पॉंड लहा आनिमल मुवी देख लिया भाई, मैं गया था, आपका हुआ, कल गया था, काफी लंबी तीन गंटे, बाइसमेंट की बहुत, अलाक इतनी आपके जमाने में बॉलिवुड की मुवी इतनी लंबी होती थी, चार-चार गंटे की भी होती थी भाईजे, मेरा नाम जोकर है, प बहुत लंबी थी, आधन आई वस वेटिंग एक अनिमल ने वैसे इसकी शारुकी पठान का रिकार्ट तोड़ दिया, अच्छा, हाँ, बार जारुकी डंकी जो है वह भी 500 के गलाब में इंटर होने वाली है, डंकी नहीं है वह डंकी है, डंकी, डंकी वह जो जाते है ना, शिपों के थ्रू और वो वो चले, वह यह डंकी है, वह शारुक में कहते हैं डंकी, डंकी जब वो हिर्वानी साहब इसके वो बना रहे थे तो, बड़ा काम्याद रेक्टर अजी रिजवान साहब, एनिधिंग, एवरिधिंग, ही टचिस, ही टान इंटु गोल्ड, वो दे के थ्री इडियर्स देख लें, मुन्ना भाइस देख लें, तो कमाल का है, चलो जी अभी फिर आप देखें मैच, विकेट ले ले लें तो चलें, के नहीं, मीर हमजा जी, तो खाजा, मीर हमजा एक तरफ सा अच्छी बालिंग कर रहा है, सल्मान ने पिछले बद मिका है, त तो चोका है, चोका, मीर हमजा ने अच्छी लाइन और लाइन तो पकड़ी हुई है, लेकिन साथ में धोड़ी विट्टे भी लें तो जड़ा अच्छी बात है, लैबु शाहन ने, अच्छी मोहिद गुजर साब पूछ रहे हैं कि साइम को टीटवटी में मौका मिलेगा, या रिजवान और बाबरी उपनिंग करेंगे अभी न्यूजी रैंड में, बाब रियास ने कहा जी अभी हिंट तो यह दिया है, पर हूँ इस वाब रियास, इस जास चीफ स्लेक्टर एंड पपिट आफ तो वह कौन होता है, यह डिसाइड करेंग कौन करेंगा, कौन नहीं करेंगा, यह फैसला कप्तान करता है, या यह जो डिक्टेटर है, आपने साथ दो इंटे निचे लगा के बेजावा है, यह करेंगा, मौका देना चाहिए वैसे, साम अयूब को, कुछ डिफिरेंग को, मैं मानता हूँ, तो थोड़ा मौका देना चाहिए, यंग्स्टर्स को मौका देना चाहिए, और शायद कि थोड़ी रिफ्रेश्चिंग अप्रोच के साथ खेलने में काम्याब हो जाए, तो चलो फिर आप देखो, भाईयो, मैच और अचनली नाट इन फिल्ड आ जाएगा, मिलते हैं फिर भाई, नेक्स सेशन में, टेक कियर, बाई-बाई बाई बाई-बाई